हाई एवरिवान नमश्कार वेलकम बैक टू माई चैनल हरीदवार फैमिली व्लॉग्स कैसे हैं आप सब बाशा करती हूँ सब बिल्कुल ठीक टाक होंगे बहुत अच्छी होंगे और बहुत ही खुश होंगे आज का वीडियो मैंने दोपहर के बाद का टाइम हो रखा है इस टाइम से शुरू किया है बस अभी तयार हुई हूँ वैसे तो आज मेरा मन नहीं था रिकोर्ड करने का कुछ भी क्योंकि आज तब यह थोड़ी सी धीली थी और जब तब यह धीली होती है तो फिर आपको पत लगी बस फिर अपना जो है काम बचा हुआ था वो फिनिस किया ज्यादा काम नहीं किया है आज और फिर आच्छे से तयार होई कंगी वंगी की सुबह मेरी कंगी नहीं होती है और मेरा ऐसा भी है कि कंगी नहीं भी होती है ऐसे चल जाता है एक आप दिन तो मेरा तो बस फि तो गर्पे मैं ही हूँ बच्चे बाहर गए है और रचशा के लिए नहीं जा सकता था तो इसरे साथ गया है क्योंकि वह भाई कभी तेदों लेके नहीं जा सकता ज्वालापुर गए तो दोने गए हैं और बापा से पूछे लिया अधा ने mm की चले जाना क्योंकर कि इनको calm होता नहीं सद्ध में time पटा नहीं मिले ना मिले तो आज दोनों चले गई मेरा थोड़ा सा मावा Batcha relaxing क्यूंकि घर से मावा आता है तो काफी सारा तो उसमें से कुछ बचा हुआ है हाला कि अभी हलवाわかँ .chlOH ISN ने अच्छे से भून के रख दिया था और घर का मावा होता है जो भूना हुआ कुछ लोग खोया बोलते हैं तो वो भून के न फिर कई दिन तक फ्रेश रखा रहता है कुछ नहीं उसका खराब होता हैं और सर्दी में तो चली जाता है और जाता तो बस थोड़ा सा मावा बचा हुआ है उसको यूज करने की सोच रही थी और हलवा तो बनाई लिया था हलवा तो बोर नहीं बनाऊंगी क्योंकि अभी तक वो ही चल रहा है और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गाजर की बर्फ खोए के साथ मावी के साथ जो तिल मावा के लड़ू थे वो भी मैंने बना लिए अब मकर सकरांती आएगी मकर सकरांती पे बनेंगे तिल के और गुड के लड़ू तो बस मैंने सोचा चलिए इसको हम यूज कर लेते हैं और फ्रिज में स्टोर करके रख दो तो इतनी जल् तो बस वही आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली थी लेकिन उससे पहले वीडियो के कॉमेंट चेक कर रही थी तो जो मेरी हलवे वाली वीडियो है उस पे कॉमेंट आया है एक मम्मी के मावे से यादा गई यह बात मुझे तो देखिए मावे से यादा आई क्योंकि मावा ममी का है और वो जो कॉमेंट है ममी से रिलेटिड है तो मैं उनको यह बोलना चाहूंगी यहाँ पर जो उन्होंने कॉमेंट किया है चलिए पहले आपको बता देती हूँ उन्होंने उसमें लिखा है कि तुम तो अपनी शौप में अपने घर में अपनी वीडियो में मैं मानती हूँ ममी तो अकेली बहुत क्यों होती हैं मेरी नहीं हैं बहुत क्यों होती हैं पर चलिए मैं मानती हूँ मेरी ममी के पास बच्चे हैं और बच्चे बड़े हो रखे हैं इतने चोटे बच्चे नहीं हैं मेरे बच्चे जैसे हैं वे भी तने बड़े बच्चे है तो उन्होंने बोला है कि मम्मी की हेल्प नहीं करती, तुम बच्चों से महां काम कराती हो, तुम आराम करती हो, मुझे या सी भी आ रही है और मेरे जितना काम माईके में जाके शायद ही कोई लड़की करती हो, जितना मैं करती हूँ तो अगर मैं वहां भी जाके आपको जाड़ू, पोच्छा, बरतन दिखाऊं तो उससे क्या होगा, आप क्या बोलोगी, आरे यहां भी जाड़ू, पोच्छा इदिखाती है और मावी भी जाड़ू, पोच्छा, बरतन वो मम्मी को नहीं करना पड़ता, तो मैं क्यों करूँ बता हो जाके, मैं क्यों करूँगी, तो कोई भी नहीं करेगा, जब हैलपर लगी हुई है इस काम के लिए, तो उन्होंने ये बोला है, कि तुम मस्त हो, बच्चों का ध्यान नहीं रखते, मम्मी का ध्यान नहीं रखते, तो बस ऐसे-ईसी बाते उन्होंने कुछ लिखी करते हैं तो देखिए आपको मेरी एज का पता है कितनी एज है मेरी मेरे बड़े बच्चे हो रहे हैं तो 17 साल का मेरा जो है बड़ा बेटा हो गया है 17 का 18 में शुरू हो गया है अभी 30 नौमबर से तो मुझे ये बताईए कितनी एज है मेरी इस उम्र में मैं मम्मी को संभालो जाके अपने माईके में या फिर मैं अपने ससुराल को संभालो मेरी कोई बेहन भी नहीं है अकेली हूँ मैं कि चलिए एक बेहन मम्मी के पास कुछ दिन चली जाए कुछ दिन मैं चल कोई देवरानी जेठानी नहीं है तो अकेली हूं और उपर से मेरे इनलोज मेरे साथ रहते हैं मेरी बड़ी नंद है जो की आपको पता है छुपा नहीं है आपसे अगर मेरे आप डेली के विवर होते तो शायद ना ये लिखते तो मुझे ये बताईए नंद की हालत आप लो है लेकिन कुछी दिन में आ जायंगे और दिवाली से पहले यहीं पे थे कितने महीने गई तो इसमें चलिए आप लोग बोले ना बोले लेकिन जो हमें सिखाया गया है ममी ने शादी करके ममी पापा ने दूसरे घर भेजा है इस घर को संभालने के लिए तो इस घर को मैं सोड़ दूँ और ममी को जाके संभाल लूँ ममी का काम तो हो जाएगा ममी को हेल्प हो जाएगी लेकिन इस घर का क्या मेरे ससूर मेरी नंद क्या क्या वो कहां जाएंगे, कहां खाना खाएंगे, कैसे करेंगे, या फिर मैं अपने बच्चों को भी महीं लेके जाओं। तो मतलब कुछ लोग ना ये भी नहीं सोचते कि क्या लिखना है, क्या बोलना है, कुछ भी मतलब बस लिखना है तो लिखना है। तो देखी हमारे ये संसकार नहीं है, हमें जो सिखाया गया है, हम लड़कियों की शादी होती है, सबसे पहला काम होता है हमारा ससुराल को संभालना, ससुराल की जिम्मेदारी निभाना, हम अपने उपर विध्यान बाद में देते हैं, पहले हमें ससुराल की जिम्मेदारी न अपना बाद में तो हमें तो मम्मी ने ये सिखाया है मम्मी ये बिलकुल भी नहीं चाहेगी कि मैं अपना घर छोड़ दू अपनी जिम्मेदारिया छोड़ दू अपने ससुर को छोड़ दू और अपनी मम्मी के पास चली जाओं कोई भी मा नहीं चाहेगी मेरे हिसाब से तो तो छोड़ दो तो फिर शादी क्यों करनी फिर मम्मी पापा के पासी रो पर चलिए जो भी है देखिए तो हमारी या इसा नहीं होता है तो मतलब ऐसा बस पता नहीं कुछ लोग क्या सोचते हैं देख रहे हैं वीडियो किस मतलब किस طرح کی और बोल क्या रहे हैं तो वो मुझे समस्च नहीं आता और उन्हों कैसा रगा होगा मतलब कैसे कॉमेन लिखा जो मैंने हलवा बनाया मैंने बताय कि मवा मम्मी का मम्मी ने देया ता माईके से मावा आया है लेके आये थे तो उस बात पर बस उनको माईके के लिए लिए लिखने का मतलब मौका मिल गया तो कुछ लोग इस तरह से होते हैं तो प्लिस ऐसा ना बोले ऐसा नहीं होता है देखिए लड़की की हर किसी लड़की की जब साधी होती है ना उसके बाद उसकी जिम्मेदारी प ताइम पे और जितना मेरा घर परिवारे आप देखते हो मेरा काम है तो मतलब उसकी चिंता आप ना करें बच्चे हमारे बहुत अच्छे हैं बहुत खुश हैं बढ़ी आए एक दम और उनका जो भी काम काज जैसा भी पढ़ाई लिखाई सब चल लही है बहुत अच्छी चल क्योंकि उसकी टैंसन हमें हैं और हमारे बच्चे बहुत अच्छे हैं बहुत कुश हैं और नहीं इतने छोटे हैं कि उन्हें किसी की हेल्प की जोरत पड़े या मतलब वो अपना कुछ करना सके और रही काम की बात तो काम क्या हम बच्चों से कराते हैं कुछ भी नहीं करा क्या करते हैं हमारे बच्चे पढ़ना लिखना यही काम है और रही लड़की की बात लड़की 10th क्लास में है तो थोड़ा बहुत जो है घर में लड़कियां करती है अपने और वो तो करती नहीं है उनके तो इस टाइम पेपर चले वे ते पता नहीं उन्हें कहां पर दिख ग मस्त रहना पड़ता है बिना मस्ती के काम होता नहीं अगर काम में मस्त ना हुए तो फिर तो मन नहीं लगता जैसे कि मेरा सुबह से मन नहीं लग रहा था तो मैं काम नहीं कर रहे थी तो ऐसे काम नहीं चलता है तो चलिए बाते देखे आज कितनी हो गई पूरी वीडियो जो है आज बातों में ही खतम हो गई और हाँ देखिए आज मैंने ये वाला सूर पहना है जो मैंने अपने स्टोक से बनवाया था भी आज मैंने दूसरी बारी ये पहना है और आपको इसको मैं दिखाऊंगे अभी किये कैसा लग रहा है तो चलिए पहले मैं आपको अपना किचन में और बनाएंगे गाजर की बर्फी क्योंकि मावा बचा हुआ है तो वह तो बनाने ही है चलिए कि मैं किचन में आई हूँ और सबसे पहले मुझे दही जमानी थी सुबह जमानी थी लेकिए लेकिन मेरे दिमाग से निकल गया था जैसे कि आज काम में मन नहीं था तो बस दूद बचा हुआ था डेली में दही नहीं जमाती हूँ आज कल सर्दी में एक तो इतनी दही लगती नहीं है और फिर चाहिए भी तो मार्केट से आती है लेकिन आज दूद बचा हुआ था त तो ये आनंदा की दई है बहुत ही अच्छी थिक दई होती है और बहुत ही अच्छा खटा मिठास का टेस्ट होता है तो इसकी मैंने दो चमश डाल दी है इसमें और इसको ऐसे फैट लूँगी या तो फिर आप दूसरे बरतन में लेके उपर नीचे जैसे उचालते हैं तो दूसरा बरतन नहीं किया इससे ही इसको कर दिया है थोड़ा सा फैट लिया है इससे दई हमारी थिक जमती है बहुत अच्छा एक जैसा जावन लगता है और देखिए सर्दी का दई जमाने का जो सीक्रेट होता है कई बार होता है कि सर्दी में हमारी दई नहीं जमती तो इ साप कपड़ा इस तरह से बना लें या फिर एक बात और है आप आटे की जो है डबा होता है उसमें रख सकते हैं तो मैंने आपकी आठे की डब्बे में नहीं रखा तो इस तरह से इसको पूरा कवर कर दिया है और उपर से ढख दिया है तो तीन घंटे में हमारी द parachute तरह से उसमें गर्माट बनी रहती है और मसाला दानी मैंने आज साफ की थी खाली हो रही थी तो इसको मैंने माज दिया था अच्छे से और सुखा लिया है दूप में तो इसमें मैं अपने मसाले भर रही हूँ यहां पे तो काम तो कुछ ना कुछ निकले ही रहते हैं काम करने के लिए बहुत होते हैं तो यहां पर मैं मसाला भी बढ़ लूँगी और फिर लगेंगे अपने दूसरे काम पर तो मसाला मैंने बढ़ दिया है और बहुत जादा मसाले मैं इसमें नहीं रखती हूँ नॉर्मल जो डेली के मसाले होते हैं वो ही मैं रूटीन के रखती हूँ उसमें जैसे नमक हो गया गरम मसाला हो गया और बहुत से मसाले हैं जो मैं चाहिए हैं तो वो मैं अलग छोटे छोटे डबो में रखती हूँ तो मसला दानी तो हो गई है तयार अब कड़ लेते हैं हम अपनी गाजर की तयारे और यहां पे मैंने गाजर ग्रेट कर ली हैं और मैंने नहीं किया हैं श्रेने की हैं मैंने पिल करके दे दी थी उसको चील दिया ताचे से और धुल के पहले ही सुखा ली थी तो एक किलो गाजर ली हैं यह जिनको ग्रेट कर लिया है और वेट के हिसाब से ही बोल रही हूँ मैंने यहाँ पे करीब तीन पाउ इसमें चीनी ली होगी मतलब पोना किलो तो इतनी चीनी ली है और चीनी आप कम जादा कर सकते हैं लेकिन मैंने इतनी ली है जादा लेंगे चीनी तो हमारी बहुत ही कड़क वाली बरफी बनेंगी और कम चीनी लेंगे तो वो नरम वाली बनेंगी मेरी बरफी भी नरम वाली ही बनने वाली है क्योंकि उसमें मीठा फिर हमें डबल चाहिए होता है जब जाके गाउं वाली कड़क बरफी बनती है तो ये नरम वाली ही बरफी की रसिपी है और देखिए मेडियम आज पे चीनी मेल्ट हो गई है और अब आज हमें जो है तेज कर देनी है फुल फलेम कर देनी है जब तक ये गाजर गलेंगी और इसका पानी जो है ये सूख जाएगा तो बस इसको बीच बीच में चलाते रहना है और देखिए पानी कुछ-कुछ सूखने लगा है लेकिन अभी इसमें पानी दिखाई दे रहा है और गाजर का पानी सूखने में या फिर लोकी ले लिजिए तो इसमें टाइम तो लगता है और बिल्कुल हलवे जैसे ही है लेकिन इंग्रीडियन्स थोड़े से कम पढ़ेंगे इसमें घी नहीं है और इसमें कोई ड्राइफ रूट भी मैं यूज नहीं करूंगी तो सिंपल गाजर है चीनी है पानी का यूज इसमें बिल्कुल भी नहीं किया है तो बस चलाते वे आप देख सकते हैं कलर इसका बहुती डार्क हो गया है और गाजर बिल्कुल गल चुकी हैं सॉप्ट हो गई हैं अब मैं इसमें डाल दूँगी या पे थोड़ा सा इलाइची पोडर अगर आपको पसंद है तो डाल लें नहीं तो स्किप कर दें और चला रही हूँ अभी भी मुझे इसमें थोड़ा सा मौश्यर दिखाई दे रहा है तो बिल्कुल इसको ठिक करना है हमें और ठिक होने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी मावा और मावा मैंने लिया है हाफ केजी हाफ केजी मावा मेरे पास बचा हुआ था तो वो मैं इसमें सारा डाल दूँगी तो देखिए टेक्स्चर देख लिजे इस तरह की होनी है इसकी कंसिस्टनसी जब हम इसमें मावा एड़ करेंगे जब हम कर्ची पे लें तो इसको गिरना नहीं चाहिए कि पानी अलगो गया और गाजर अलगो गया तो ऐसे में फिर ये उठेंगी नहीं बर्फी हमारी तो इसको अच्छे से ठिक कर लेना है और मावा मैंने डाल दिया है फिर इसे पहले निकल के रख दिया था और थोड़ा सा मैंने बचाया था थोड़ा सा पहले डाल दिया था तो पूरा मावा मैंने इसमें हाप केजी डाला है 500 ग्राम तो इतना मावा मैंने इसमें डाल दिया है और मावा थोड़ा सा ज़ादा ही है आप चाहें तो इसमें थोड़ा कम भी डाल सकते हैं लेकिन फिर वो यह टेस्ट इतना च्छन नहीं आएगा तो इसमें थोड़ा सा जो है उठने में टाइम लगता है क्योंकि मावा जादा है और चिनी कम है मावा डालने के बाद भी मैंने इसको 2-3 मिनट के लिए भूना है मीडियम आज पे तेजास नहीं करनी है इस टाइम पे नहीं तो नीचे से मावा जो है जलने लगेगा और भूनना बहुत जरूरी है अगर मावा डालते ही कर देंगे इस तरह बरतन में डाल देंगे तो फिर वो उठेगी नहीं तो परात ली है मैंने छोटे वाली और इसमें घी लगा लिया है अच्छे से और फिर इसका जो है मिक्शर इसमें डाल दिया है और आप चाहें तो इसको और भी ज़्यादा भून सकते हैं लेकिन फिर क्या होगा इसको हमें फैलाना पड़ेगा या तो फिर हाद से या फिर इस पर चला से तो मैंने ऐसे ही इसको देखिए थोड़ा सा नरम था फैला दिया है और इसमें फिर डाल दिया है मैंने नारियल का वुरादा ओपर डेकुरेशन के लिए और टेस्ट भी अच्छा आएगा क्योंकि इसमें कोई ड्राइफूट मैंने यूज नहीं किया है और अब इसको रख दूँगी मैं ठंडा होने के लिए नॉर्मल टेंपरेचर पे तो देखिए आप मैं आपसे मिल नह हूँ तीन साड़े तीन घंटे हो गए हैं तो दही हमारी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी सी जम गई है और बहुत ही बढ़िया थिक सी दही जम के तयार हुई है अब मैं इसको सारी को अच्छे से मिक्स कर दूँगी उपर नीचे नहीं तो फिर जैसे एक कर्छी आएंगे तो कभी यह नहीं होगा कि आज हमारी दही नहीं जमी है सर्दी में भी इस तरह से कवर करके और बस यहां पे साड़े तीन घंटे लगवग इसको भी मेरे हो चुके हैं तो अब मैं यह बर्फी काट रही हूँ लेट हो चुका है उस बीच में शाम का खाना वगेर है यह और थोड़ा सा मुझे उठाने में दिक्कत हो रही थी फिर मैंने जो है परात को नीचे से थोड़ा सा गरम कर लिया है क्योंकि जो घी है मावा है जम जाता है तो बस उसी के लिए मैंने गरम कर लिया है और आप देख सकते हैं बर्फी हमारी बहुत ही अच्छे से नि कलर भी बहुत ही अच्छा है और टेस्ट की तो पूछे मत तो बिना किसी देरी के बना लीजिए गाजर की बर्फी सरदी स्पेसल और फिर मजा लीजिए हलवे से थोड़ा सा टेस्ट अलग होता है जैसे हमारी लोकी की बर्फी होती है सेम उसी तरह से होती है लेकिन उसमें फिलिवर जो है लोकी का आएगा और इसमें गाजर का आएगा अब करूंगी इस वीडियो का यहीं पे एंड अगर आपको वीडियो कहीं भी कुछ भी इसमें पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर दे दीजेगा प्लीज प्लीज लाइक कर दीजेगा क्योंकि आप लाइक नहीं करते हो और चैनल पे नहीं हैं सबस्क्राइब कर दीजेगा अब मिलूंगी कल आप से एक नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई थैंक यू फॉर वाचिंग